हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टु शिवानिस किचन आज मैं आप लोगों को गार्लिक टी यानि की लैसुन की चाय पीने की फायदों के बारे में बताऊंगी लैसुन सेहत के लिए काफी फायदे मन मानी जाती है भारती किचन में इसका इस्तेमाल मसाले के रूप में किया जाता है कई घरों में लैसुन की चटनी भी बनाई जाती है जो काफी स्वादिस्ट होती है ये भुजन को भैतरी इन स्वाध देने के साथ कई गुणों से भरपूर होती है कई लोग सुबा खाली पेट भी लहसुन खाते हैं जिसे शरीर की कई समस्यां दूर होती है लिकिन क्या आपने कभी लहसुन की चाए के बारे में सुना है जी हाँ लहसुन की चाय पोश्टिक गुणों से भरपूर होती है जो आपको कई तरह से फायदा पहुचा सकती है तो आईए चानते हैं लहसुन की चाय पीने से होने वाले फायदों के बारे में लहसुन की चाय अपने powerful, antibacterial, antifungal और antiviral गुणों के लिए जानी जाती है ये immune system को मस्बूत करने और शरीर को infection से बचाने में भी मदद कर सकती है लहसुन की चाय में ऐसे योगिक होते हैं जो korostol level और blood pressure को कम कर सकते हैं ये heart disease के खतरी को कम कर सकते हैं और overall health में सुधार करने के लिए जाने जाते हैं लहसुन की चाय में detoxification गुण होते हैं जो liver, kidney और अन्ने अंगों को साफ करने में मदद कर सकते हैं ये toxins को खतम करने और healthy cells function को बढ़ावा देने में सायता करते हैं लहसुन की चाय के जिवानु रोधी गुण, सरदी, खासी और flu जैसे respiratory function के लक्षणों को रोकने और कम करने में मदद कर सकते हैं लहसुन की चाय में antioxidant गुण होते हैं जो शरीद में सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं इससे उन लोकों को फायदा हो सकता है जो गठिया, अस्तमा या पाचन संबंदी विकारों जैसे सूजन संबंदी स्थितियों से पेडित हैं लहसुन की चाय का सेवन पाचन एंजाइमों को बनाने और मलत्याक को कंट्रोल करके healthy पाचन को प्रोच्राहित कर सकता है ये अपच के लक्षणों को कम करने और पोशक ततों के absorption में सुधार करने में भी मदद कर सकता है लहसुन की चाय वजन खटाने में साहता कर सकती है क्योंकि ये metabolism को बढ़ावा देने और fat burn करने को बढ़ावा देती है ये भूग को कंट्रोल करने और लालसा को कम करने में भी मदद कर सकती है जिससे healthy weight बनाए रखना असान हो जाता है अगर आप diabetes के मरीज हैं तो आपको खाली पेट लहसुन की चाय का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसमें पाई जाने वाला तत्व blood sugar level को कंट्रोल करने में मदद करता है अगर आपको किसी तरह का fungal infection है तो इसका सेवन करना ना भूले इसके इलावा आप लहसुन को पीस कर प्रभाविज जगा पर भी लगा सकते हैं ऐसा करने से आपको काफी अराम मिलेगा दात में दर्ध होने पर आप लहसुन की चाय बना कर पी सकते हैं ऐसा करने से आपको दातों में अराम मिलेगा आप चाहे तो दर्ध से रहत पाने के लिए इसके तेल को भी दात पर लगा सकते हैं हाइपर्टेंशन जैसे रोगों से लड़ने के लिए लेहसुन बेहद उपयोगी होती है लेहसुन का सेवन करने से पाचन करिया को मजबूत बनाए रखने में मदद मिलती है लेहसुन की चाय पीने से हाइपर्टेंशन से पीडित लोगों को फायदा होता है तो दोस्तों अगर आप रुगों को मेरे ये वीडियो थोड़ा सभी हेल्फुल लगा हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब सरूर कीजिएगा धन्यवाद